मेरे प्यारे मरते कटते हिंदुओं, मेरी फिर से तुमसे अपील है कि हथियार लेना चाहो तो ले लो। तुम्हारे बड़े बड़े महलों में बड़े बड़े आईफोन, बड़े बड़े टैबलेट, बड़े बड़े टीवी तो मिल जाते हैं, लेकिन एक छोटा सा हथियार नहीं मिलता। लेकिन अब्दुल हमीद का घर देखिए, कितना टूटा फूटा सा जीर्ण शीर्ण सा मकान है, लेकिन उसके अंदर भी हथियार है। उनकी दो को लेकर के पूरी तैयारी है। म्लेच्छ राज दो को लेकर के उनका विजन क्लियर है, लेकिन क्या आपका शत्रुबोध आपको क्लियर है? क्या आप जानते हैं कि उनके कार्य करने की स्ट्रेटेजी क्या है? क्या आप जानते हैं कि उनके कार्य करने का तरीका क्या है? क्या आप जानते हैं कि कोई अपराध करने से पहले वो पूर्व में कितनी तैयारियां कर चुके होते हैं? आप जाते हैं, झंडा उखाड़ने का प्रयास करने लग जाते हैं और अपनी जान गंवा देते हैं। और ये मिश्रा जी जिनके भी दो महीने पहले ही शादी हुई थी, आप ये देखिए कि उनकी विधवा नारी जो कि उनकी हत्या की बात सुनते ही बेहोश हो गई, अब उनके ऊपर क्या गुजरेगी। इसलिए मैं कहता हूं शत्रु बोध करना अत्यंत आवश्यक है। तीन सौ सत्तर रुपए में हथियार भेज रहा हूं, लेना है तो जल्दी ले लो, क्योंकि ये बीमारियां बहुत जल्दी बढ़ने जा रही है। ये वैक्सीन है, ये हथियार है, ये आयरन डोम है, इसको चाहे कुछ भी समझ लो। मेरी बार बार विनती है, इस प्रकार की झांकियां, रैलियां, शोभा यात्राएं जब भी वहां से निकालो तो प्लीज एक बार ये ढाई मोर्चे का चक्रव्यूह जरूर पढ़ लेना। छोड़ा नहीं है इसमें कुछ भी मैंने लिखने से, ये सब झांकियों को मैंने उसमें कवर किया। बहराइच में जो कुछ भी हुआ हृदय को विदीर्ण करने वाला है, हिंदुओं को एक बार फिर से सोचने पर मजबूर करने वाला है कि वो जो भाईचारे की पीपनी अब तक बजा रहे थे उसमें कितना दम है। उनको सोचना पड़ेगा कि जब उनकी दुर्गा विसर्जन या फिर रामनवमी झांकी या फिर हनुमान जयंती पर निकलने वाली शोभा यात्राएं या गणेश विसर्जन या गणेश पांडाल या दुर्गा पांडाल जिन पर पथराव या फिर हमले हो रहे हैं, उनके पीछे की साजिश क्या है, इनके पीछे कौन जिम्मेदार है। मैं कई बार आप लोगों को कह चुका हूं कि घर के अंदर एक हथियार रखना बड़ा महंगा पड़ता है, क्योंकि लाइसेंस लाइसेंस लेने में पचासों हज़ार रुपये लग जाते हैं, लाख रुपए से ज़्यादा फिर उसको खरीदने में, और वो हथियार भी केवल आपके पास रहता है, परिवार के पास नहीं, क्योंकि सबको तो शत्रुबोध होता नहीं है और कई बार गलती से उसका दुरुपयोग भी हो जाता है। लेकिन जो वैचारिक शत्रुबोध आप लोगों के अंदर मैं डालना चाहता हूं, उस पर भी कई बार सवाल निशान खड़े हो जाते हैं। सारे के सारे मुस्लिम लॉबी मेरे द्वारा हिंदुओं को दिए जाने वाले हथियार से थर थर कांप रही है, लेकिन मेरा हिंदू समाज ही मेरा ये कहकर मजाक बनाने लग जाता है कि ये तो सिर्फ अपनी किताब या अपना कोर्स बेचने में लगा हुआ है। मित्रों, बहराइच में जो घटना घटित हुई है, इसको मैंने बहुत समय पहले लिख भी दिया था, डिकोड भी कर दिया था और बता दिया था कि आपको क्या सावधानियां बरतनी है और इनका इतिहास और तैयारी क्या है। उसी पर एक विवेचना मैं करना चाहता हूं आप लोगों के बीच में। गाजियाबाद के अंदर एक प्रेग्नेंट गाय के साथ में दुष्कर्म किया मोहम्मद साहिल ने और फिर एक बांस लेकर उसके जननांग में डाल दिया और उससे उसको अंदरूनी तौर पर इतना घायल कर दिया कि उसकी दर्दनाक मौत हो गई। लेकिन हिंदुओं ने मोहम्मद साहिल को गोली नहीं मारी। याद रखिएगा, सैकड़ों वर्षों से सहारनपुर के अंदर एक जैन परिवार जिस जमीन को जोत रहा था उसके ऊपर मुसलमानों ने कब्जा कर लिया और कह दिया कि हमारी आबादी अब ज़्यादा हो चुकी है, अगर ज़्यादा तीन पाँच करोगे तो एस टी एस जे कर दिया जाएगा। लेकिन जैन समाज इस मामले को लेकर के पुलिस के पास पहुंचा, ना कि उनको गोली मारी। झारखंड के अंदर सरकार हो या फिर मुस्लिम लोगों की पूरी की पूरी कम्युनिटी, जिन्होंने दुर्गा विसर्जन नहीं होने दिया और पथराव कर दिया, लेकिन उसके बावजूद भी वो लोग फिर भी पुलिस के सामने गिड़गिड़ा रहे हैं, ना कि उन्होंने मुसलमानों को गोली मार दी। इससे पहले गणेश चतुर्थी के दौरान भी पंडालों पर इतने ज़्यादा पथराव हुए, मूर्तियां खंडित कर दी गई, लेकिन तब भी वो सारे मामले पुलिस में ही लेकर के गए थे, जबकि छः आठ राज्यों में लगातार ये घटनाएं घटित हुई थी। जिस समय पर हम और आप भाईचारे की पीपनी बजा रहे थे, उस समय पर गणेश जी के नाम का लगा हुआ एक होर्डिंग, उसके ऊपर हरा झंडा फहराने वाला एक मोहम्मदीन उसका ना केवल वीडियो बनाता है बल्कि उसको वायरल भी करता है, और वो मोहम्मदीन आज भी सकुशल जिंदा है। उसको किसी ने थप्पड़ तक नहीं मारा, जबकि उसने भगवान गणेश के सिर के ऊपर खड़े होकर के वो झंडा गाड़ा था, लेकिन किसी ने उसको गोली नहीं मारी। लेकिन थोड़ी सी बात के ऊपर उबल कर हिंदुओं के ऊपर हावी हो जाने वाली पूरी कम्युनिटी को थोड़ा सा समय दीजिए, एक्सपोज करते हैं। हैदराबाद, सिकंदराबाद में भी इसी प्रकार से मंदिर के अंदर घुस करके मूर्ति तोड़ दी जाती है लात मारकर एक टोपी वाले के द्वारा, लेकिन टोपी वाला पूरी तरीके से सुरक्षित है, किसी ने उसको एक चांटा तक नहीं मारा, जबकि उसने मूर्ति ही तोड़ दी है, वो भी लात मार करके। ध्यान दीजिए, वीडियो देखिए, लेकिन वो अभी तक जिंदा है, जीवित है। किसी हिंदू ने उसके ऊपर हथियार नहीं उठाया, बल्कि पुलिस में गुहार लगाई और वो गिरफ्तार करवा दिया गया है। कर्नाटक का बेलगावी, जिसको कि कुछ लोग वहां के छोटा पाकिस्तान भी कहते हैं, वहां पर भी इसी प्रकार के कुकृत्य सामने आए, लेकिन एक भी हिंदू ने पत्थर नहीं चलाया, एक भी हिंदू का खून नहीं खोला, एक भी हिंदू संविधान के खिलाफ नहीं गया। लेकिन बहराइच में दुर्गा विसर्जन के लिए निकलने वाली झांकी के ऊपर पहले अब्दुल हमीद के घर से पथराव होता है। जब उसका विरोध किया जाता है तो उनके ऊपर फिर से पथराव किया जाता है और यहां पर मामला बिगड़ जाता है जब दुर्गा मूर्ति का हाथ टूट जाता है, अर्थात मूर्ति ही खंडित हो जाती है। हिंदुओं में मूर्ति को खंडित किया जाना एक बहुत बड़ा पाप माना जाता है और इसका विद्रोह वहां पर होना अवश्यंभावी था। आप जरा देखिए कि जिन मुगलों या उनसे पूर्व आने वाले तुर्की यवनों को भारतीय मुसलमान आज भी डिफेंड करते हैं, उनका भी तरीका यही था, जिन्होंने सोमनाथ तोड़ा, अयोध्या तोड़ा, मथुरा तोड़ा, काशी तोड़ा, पूरे देश भर के अंदर चालीस हजार से ज्यादा मंदिर तोड़े। उनकी विचारधारा यहां पर साफ दिख जाती है जब अब्दुल हमीद के घर से पथराव होता है और माता दुर्गा का हाथ तोड़ दिया जाता है, उनकी मूर्ति को खंडित कर दिया जाता है। अब हमें लगा था कि कौन ही डिफेंड करेगा इसको, वहां पर हिंदू जमावड़ा हो जाता है, लेकिन उससे पहले ही बताया जाता है कि पुलिस ने लाठीचार्ज कर दी। हिंदू तितर बितर हो गए, कुछ हिंदू बचे जिन्होंने अब्दुल हमीद की छत पर चढ़कर, देखिए अब्दुल हमीद को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, उसके परिवार को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, उसकी छत पर लगा हुआ हरा झंडा जो उसकी इस हिंसक मानसिकता को पोषित करता है, प्रचारित करता है, तथा वो प्रतीक चिन्ह जिसकी आड़ में या जिसकी छांव में पहले भी चालीसों हजार हिंदू मंदिर तोड़े गए, करोड़ों हिंदुओं की गर्दनें उखाड़ी गई, उस प्रतीक चिन्ह को उखाड़ने के लिए राम गोपाल मिश्रा छत पर चढ़ जाता है, उस झंडे को वहां से उखाड़ देता है और वहां पर भगवा झंडा लगा देता है। अब आप पिछली पूरी घटनाक्रम को देखिए कि कब से हिंदुओं के देवी देवताओं के मंदिर तोड़े जा रहे थे, उसके पहले उनके ऊपर हरे झंडे लगाए जा रहे थे और यही नहीं, मंदिरों के सामने न जाने कितने ऐसे वीडियोस हैं जब ताजिया के जुलूस के दौरान हिंदुओं के मंदिरों के सामने इस प्रकार के झंडे फहराए जाते हैं, हिंदुओं के ऊपर पथराव किया जाता है। मैंने पूरी सब चीज़ें, एक एक चीज़ एविडेंस और प्रूफ के साथ इस कोर्स में दी है। मुझे पता है कि काफ़ी लोगों को इस किताब से अब नफरत हो चुकी है, लेकिन मैं बताऊंगा ज़रूर, वहाँ ये सारी चीज़ें होती आई हैं। उस इतिहास को ज़रा माइंड में रखिए और अब राम गोपाल मिश्रा के इस कार्य को ध्यान में लाइए कि उसने क्या गलत कर दिया। यहाँ पर बताया जाता है कि हिंदू उसके बचाव के लिए पहुँचते, लेकिन भीड़ तो तितर-बितर हो चुकी थी। उसको खींचकर अब्दुल हमीद अपने घर के अंदर लेकर जाता है, उसकी पिटाई की जाती है, उसके नाखून उखाड़े जाते हैं। उसके पिता स्वयं बताते हैं कि उसको बहुत बर्बरता के साथ में मारा और पीटा जाता है, केवल इसलिए क्योंकि उसने दुर्गा मूर्ति खंडित होने के बाद में उनका झंडा हटा दिया था। वो विचारधारा का झंडा जिसने करोड़ों हिंदुओं को मारा है, उसको हटाना पाप हो गया। अभी थोड़ा और सुनिए। उसके बाद में बताया जाता है कि उसके शरीर के ऊपर इतने ज़्यादा गोलियों के निशान, छर्रों के निशान हैं कि कोई आम आदमी उस लाश को देख करके भी कांप जाएगा। इतनी बुरी तरीके से मारा गया और मोहम्मद जुबैर हो या एक एक मुसलमान, सब के सब इस बात को जस्टिफाई करने के लगे हैं क्योंकि उसने हरा झंडा उतारा इसलिए उसको गोली मार दी गई तो कोई बात नहीं हुई। शलभ मणि त्रिपाठी भारतीय जनता पार्टी के विधायक और उन्होंने एक पूरी लिस्ट बताई। उन्होंने बताया कि किस प्रकार से हर एक टीवी चैनल से एक मुसलमान आ रहा है रिपोर्टर के रूप में और यहाँ पर दंगे भड़काने का कार्य कर रहा है। और सोचा समझा ये जा रहा है कि हिंदू के साथ में हम चाहे कुछ भी कर दें फिर भी इनको सहिष्णुता के साथ में बैठ जाना चाहिए। अब उन लोगों के घरों को जलते हुए दिखा करके पूछा जा रहा है कि भैया इनकी क्या गलती थी। भाई अगर इनकी गलती नहीं थी तो ये अब्दुल हमीद के द्वारा घसीटे जाने पर उसके पड़ोसी जो लोग थे मुसलमान ही, वो चुप क्यों थे? गलती थी क्योंकि वो चुप थे, गलती थी क्योंकि वो अन्याय के साथ में खड़े हुए थे। अब अगर क्रिया की प्रतिक्रिया हो रही तो सबका आर एन डी रोना चालू हो चुका है। लेकिन इसमें बड़ा सवाल यह है कि ये जो मुसलमान एक गौ तस्कर की पिटाई के बाद आपसे ये क्वेश्चन करते हैं कि क्या एक गाय, एक जीव, एक जानवर की जान की कीमत एक मुसलमान की जान की कीमत से ज़्यादा हो गई? कि अगर किसी ने कोई गाय मार दी, उसका मांस का व्यापार कर रहा है, तो उस गौ तस्कर को ही जान से मार दिया जाएगा। तो मैं यहां पर यह पूछना चाहता हूं कि क्या तुम्हारे हरे झंडे की कीमत एक राम गोपाल मिश्रा या एक हिंदू की जान से ज्यादा महंगी है? तुम कहोगे हाँ है, तो हम भी कहते हैं कि हाँ है।
है भाई, गाय तो फिर भी एक जीता जागता जीव है, वो तो पोषित करता है तुम्हारे बच्चों को। ये कपड़े के झंडे के टूटने से अगर तुम्हारी भावनाएं आहत होती हैं तो होने दीजिए, अगर उसके एवज में किसी की जान लेने को जस्टिफाई करते हो तो कर दीजिए, क्योंकि पासा दोनों हाथों में आता है, कभी तुम्हारे हाथ में है तो कभी उनके हाथ में भी होगा। जब वो पासा डालेंगे तब रोना मत, तब चीखना और चिल्लाना मत। ठीक इसी प्रकार की एक हत्या हुई थी दोस्तों कासगंज के अंदर, चंदन गुप्ता की, 26 जनवरी के दिन। 26 जनवरी को जब उसने देखा कि तिरंगा झंडा ना फहरा करके एक चांद सितारे वाला झंडा फहराया जा रहा है, तो उसने वहां तिरंगा लगाने का प्रयास किया था और उसको भी गोलियों से छलनी कर दिया गया था। और उसकी हत्या को भी यही कहकर जस्टिफाई किया गया था कि वो क्योंकि मुसलमानों के मोहल्ले में, मुस्लिम बहुल क्षेत्र में आकर तिरंगा लाने का, तिरंगा लगाने का प्रयास, और उसकी हत्या को भी यही कहकर जस्टिफाई किया गया था मित्रों कि वो क्यों इस्लामिक क्षेत्र में आया, क्यों वो मुस्लिम बहुल क्षेत्र में आकर तिरंगा लगाने का प्रयास कर रहा था। और फिर यही मुसलमान कहते हैं कि हमसे देशभक्ति का सबूत ना मांगा जाए, हम भी देशभक्त हैं, हम भी इंडियन हैं। हाँ बिल्कुल, तुम देशभक्त हो, लेकिन उस देश का नाम पाकिस्तान है। हाँ तुम इंडियन हो, लेकिन तुम्हारा इंडिया वो इंडिया है जिसके संगठन का नाम इंडियन मुजाहिदीन है। मेरे प्यारे मरते कटते हिंदुओं, मेरी फिर से तुमसे अपील है कि हथियार लेना चाहो तो ले लो। तुम्हारे बड़े-बड़े महलों में बड़े-बड़े आईफोन, बड़े-बड़े टैबलेट, बड़े-बड़े टीवी तो मिल जाते हैं, लेकिन एक छोटा सा हथियार नहीं मिलता। लेकिन अब्दुल हमीद का घर देखिए, कितना टूटा फूटा सा जीर्ण शीर्ण सा मकान है, लेकिन उसके अंदर भी हथियार है। उनकी 2047 को लेकर के पूरी तैयारी है। म्लेच्छ राज 2047 को लेकर के उनका विजन क्लियर है। लेकिन क्या आपका शत्रुबोध आपको क्लियर है? क्या आप जानते हैं कि उनके कार्य करने की स्ट्रैटेजी क्या है? क्या आप जानते हैं कि उनके कार्य करने का तरीका क्या है? क्या आप जानते हैं कि कोई अपराध करने से पहले वो पूर्व में कितनी तैयारियां कर चुके होते हैं? आप जाते हैं, झंडा उखाड़ने का प्रयास करने लग जाते हैं और अपनी जान गंवा देते हैं। और ये मिश्रा जी, जिनकी अभी 2 महीने पहले ही शादी हुई थी, आप ये देखिए कि उनकी विधवा नारी जो कि उनकी हत्या की बात सुनते ही बेहोश हो गई, अब उनके ऊपर क्या गुजरेगी। इसलिए मैं कहता हूं, शत्रु बोध करना अत्यंत आवश्यक है। 370 रुपए में हथियार भेज रहा हूं, लेना है तो जल्दी ले लो, क्योंकि ये बीमारियां बहुत जल्दी बढ़ने जा रही है। ये वैक्सीन है, ये हथियार है, ये आयरन डोम है, इसको चाहे कुछ भी समझ लो। मेरी बार बार विनती है कि इस प्रकार की झांकियां, रैलियां, शोभा यात्राएं जब भी वहां से निकालो तो प्लीज एक बार ये ढाई मोर्चे का चक्रव्यूह जरूर पढ़ लेना। छोड़ा नहीं है इसमें कुछ भी मैंने लिखने से, ये सब झांकियों को मैंने उसमें कवर किया है।
इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। हम इस क्षतिपूर्ति को तो कभी पूरा कर नहीं सकते, लेकिन उनके परिवार की सहायता अवश्य कर सकते हैं। सुना है कि क्रेटली इंडिया इसके लिए फंड रेज कर रहा है। ट्विटर पर जाएं, वहां पर जो क्यूआर कोड दिया हुआ है उसको स्कैन करें और सहायता राशि अवश्य भेजें। मेरे संग बोले सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।